अगर आप हमारे इस चैनल पर नए है तो वीडियो पुरी देखने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले चलिए शुरू करते हैं आज का ग्यान राजनीती हिंदी भाषा की एक पोलिटिकल थ्रिलर फिल्म है इस फिल्म को डायरेट किया था आरक्षन गंगाजल और सक्ता गिरह जैसी फिल्म में डायरेट करने वाले डायरेक्टर परकाज ज्छा ने साथ ही उन्होंने इस फिल्म के डायलोग्स को भी लिखा था परकाज जहा की इस फिल्म में बहुत सारे चर्चित कलाकारों ने काम किया था जैसे कि अज़े देवगन, रनबीर कपूर, मनोज बाजपई, नाना पाटेकर, अरजुन रामपाल, नशुरुदीन सहा और कट्रीना कैप अज़े देवगन और परकाज जहा की जोडी को तरशक इस फिल्म से पहले कई सारी फिल्मों में देख चुके थे, जबकि रनबीर कपूर की परकाज जहा के साथ ये पहली फिल्म थी, इस फिल्म को प्रोडूस किया था, परकाज जहा प्रोडक्शन ने साथ ही फिल्म को डिस प्रेस्ट जगह है फिल्म को शूट करने के लिए यहां के लोगों का वेवार इसे और भी अच्छा बनाता है जबकि वहां का एट्मोस्पेर भी बहुत ही जादा अच्छा है। इस फिल्म को एडिट किया था संतोष मंडल ने। इस फिल्म का रणिंग टाइम है दो घंटे 50 मिनट इस फिल्म को IMDb पर 7.1 आउट ओफ 10 की रेटिंग मिली हुई है। साथ ही वहां पर इस फिल्म को 88% लोगों ने लाइक भी किया हुआ है। फिल्म की स्टोई की बात करें तो फिल्म की कहानी एक राजनितिक परिवार के एड़गिर्द घूमती हुई समाज में और भारत की राजनिती में फैली हुई बुराईयों पर गहरी चोट करती है। फिल्म के अंदर दिखाये गए पात्र भारत की एंसेंट हिस्ट्री के महाबारत से मील खाते हैं। फिल्म के अंदर नाना पाटेकर के दुवारा निभाय गया पात्र भगवान शुरी कृष्णा से इंस्पायर था तो अजदेवगन का पात्र कर्ण से प्रेरित है। इंदू दुरोपती से इंस्पायर था। फिल्म के अंदर नाशुरी दिन सहा ने भी एक गेस्ट एपिरियंस किया था। पर ओपनिंग के साथ शुरुवात की। फिल्म ने रिलीज के पहले दिन पर 10 क्रोड 33 लाग की कमाई करते हुए सेकिंड हाइस्ट ओपनिंग डे का रिकॉर्ड बनाया था। इस फिल्म से आगे सिर्फ आमिर खान स्टार फिल्म थ्री इडियेट्स थी। फिल्म ने अपने पहले वीकेंड में 33 क्रोड 22 लाग की कमाई करते हुए हाइस्ट ओपनिंग वीकेंड इन फर्स्ट आप ओप ड़ एयर का रिकॉर्ड अपने नाम किया था। ये रिकॉर्ड इस से पहले फिल्म हाउसफुल के नाम पर दर्ज था। एक सो पैतालीस क्रोड 50 लाग रूपियें इस फिल्म का बजट था 61 क्रोड रूपियें और ये फिल्म एक सूपर हिट फिल्म साबित हुई थी। इस फिल्म ने टिकेट खिड़की के उपर एक क्रोड 53 लाग 56,400 टिकेट सेल किये थे। औस्टेलिया के अंदर और न्यूज रिलीज की बात करें तो ये फिल्म अपने पहले विकेंड पर 11 नंबर पर रही थी। फिल्म यूएस बॉक्स ओपिस पर लिमिटर रिलीज वाली फिल्मों में भारत की तरफ से तीसरी फिल्म साबित हुई थी। इस फिल्म को भारत के क्रिटिक्स ने खूब सरा था और इस फिल्म को हिंदुस्तान टाइमस ने 3 आउट ओफ फाइप, टाइमस ओफ इंडिया ने 4 आउट ओफ फाइप, तथा एंडी टीवी की अनुपमा चोपडा ने 3 आउट ओफ फाइप की रेटिंग्स दी थी। फिल्म के सभी कलाकारों के अभीने के साथ साथ परकास जहा की ड फिल्म के अंदर मनोज बाजबई द्वारा कहा गया डायलोग करारा जवाब मिलेगा, खासा परसिद हुआ था, साथ ही उनके रोल की भी खुब तारिफ हुई थी, इस फिल्म के अंदर हमने रनबीर कपूर और कटरीना कैफ की रोमानिटिक जोडी को भी देखा था, लोग इस से पहले इन दोनों को फिल्म अजब ट्रेम की गजब कहानी में देख चुके थे, इस फिल्म की शूटिंग के दोरान इन दोनों के अफेर्स की चर्चाएं खूब उड रही थी, फिल्म के अंदर रनबीर कपूर के दोवारा निभाय गया करेक्टर समर भी काफी चर्च फिल्में ही की थी, राजनीती फिल्म की रिलीज के वक्त अजे देवगन का स्टार्डम बहुत अच्छा चल रहा था, उन्होंने साल 2010 के अंदर ही अथी थी तुम कब जाओगे, Once Upon a Time in Mumbai, गौलमाल 3 और राजनीती जैसी काम्याब फिल्में दी थी, परकास जहा के साथ अज असर 14 पर 30 की रेटिंग मिली हुई है, फिल्म के अंदर म्यूजिक दिया था प्रितम, आदे सिर्वास्तव, शांतनू मोहितरा और वाइने शाप ने, फिल्म का एल्बम 14 माई 2010 को रिलीज किया गया था, जिसका लेबल है सोनी म्यूजिक इंडिया के पास, इस फिल्म के लि भीगी सी, भागी सी और इश्क बरसे, फिल्म को मिले अवोर्ट्स की बात करें तो स्टार स्किन अवोर्ट्स के अंदर बेस्ट एक्टरस इन्हें पॉपलर चोईस का अवोर्ड काटरिना कैफ को दिया गया था, तो बेस्ट स्क्रिन प्ले के लिए परकाश जा और अंजु प्ले किया गया करेक्टर कॉंगरेस चीफ सोनिया गांधी ताथा राष्टे जनता दल की चीफ रबरी देवी के जीवन से प्रेरी थे, जिस पर डिरेक्टर प्रकाश जहां ने ये कहा था कि ये फिल्म सिर्प और सी भारत की हिस्ट्री के महाभारत से प्रेरी थे, फिल्म क एक सीन में दिखाया गया था कि कैसे किसी महिला को पॉलिटिक्स में आगे बढ़ने के लिए शोशन का सामना करना पड़ता है इस सीन के कारण भी ये फिर्म खासी चर्चा में रही थी दोस्तों अगर आपने ये फिर्म नहीं देखी है तो आपने बहुत कुछ मिस किया है तो इस फिर्म को आप जरूर देखे अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले साथ ही हमें अपने सुझाव देना भी बिलकुन ना भूले धन्यवाद दोस्तो जहिंद